गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा धुर्वे अमरावती से। Welcome है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो बहुत ही प्यारे देखिए ये इस तरह से एक साल पहले मैंने ये पौधा लाया था जरबेरा का, और आज देखिए यानी जनवरी में लाई थी और इतना बड़ा हो चुका है। और ये है इम्पेशंस का प्लांट, ये बहुत ही सेंसिटिव प्लांट है। मैंने इसके पहले भी दो प्लांट लाए थे लेकिन मेरे वो नहीं बचे। तो आ, मैं तो आ, ऐसा आपको कहती हूँ कि जिनको केयर करनी आती है वही इस प्लांट को ले। अभी तो ये मेरा प्लांट चल रहा है लेकिन देखते हैं आगे। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो सीडलिंग के बारे में होना होने वाला है। तो जो सीड्स मैंने गोविंद भाई से परचेज़ किए थे वो सारे देखिए जर्मिनेट हो चुके हैं। और विंका, ये तो मेरे घर के ही विंका है, और बाकी जो जो भी मैंने सीड्स डाले थे वो अभी जर्मिनेट हुए थे और हुए हैं सॉरी। तो ये कुछ मैंने दस दिन पहले ये सीड्स मंगवाए थे गोविंद भाई से। ये जिरेनियम की सीड्स है और देखिए पूरे के पूरे सब जर्मिनेट हो चुके हैं। तो अगर आप अभी भी लाना चाहते हो तो ला सकते हो। और इस तरह से ये देखिए तेरह तारीख यहाँ पे मैंने लिखी हुई है और आज की तारीख है शायद चौबीस या पच्चीस होगी। तो ये सारे सीड्स देखिए दस दिन के बाद का ये सारा ये है, और ये मैंने कुछ पहले लगाए थे और ये कुछ मेरे पॉट में अपने आप उगाए थे तो वो मैंने इस पॉट में लगा दिए हैं। कुछ मैंने सीडलिंग की थी और ये पिटूनिया जो मैंने लगाए थे कुछ जर्मिनेट हुए थे, तो ये इनकी अपडेट है। और बीच में भी मैंने लगाए थे तो उसमें से पूरे पौधे तो नहीं हुए हो पाए। और ये है हॉलीवॉक हॉक, ये डबल पेटल में होता है और इनका प्रॉब्लम होता है कि इनकी जो लीव्स होते हैं उनके पीछे देखिए ये स्पाइडर माइट यानी जाली सी बनती जाती है और इस वजह से क्या होता है कि ये जो पौधा है वो पूरा ख़राब हो जाता है। तो आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है, इसके जो भी ऐसे पत्ते होते हैं वो कट करने हैं आपको, नहीं तो ये सारी जो बीमारी है ये पूरे पौधे में फैल जाएगी और ये जाली से पूरा पौधा घिर जाएगा और आपका पौधा डाई हो सकता है। और ये बीमारी बाकी पौधों पे भी लग सकती है, तो आपको इतनी केयर करनी पड़ेगी। तो इसी के देखिए फिर से मैंने ये सीड्स लगाए हैं हॉलीहॉक, ये तेरह तारीख को मैंने लगाए थे, तो ये कुछ दस बारह दिन की बाद का ये रिज़ल्ट है। तो इसमें ये अभी बहुत ही अच्छे से जर्मिनेट हुए हैं। तो देखिए इसकी पहली जो बर्ड्स होती है इस तरह से होती है और इसके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं। यहाँ पे मैं इमेज लगा रही हूँ, तो कुछ चार महीने लग जाते हैं, चार या पाँच महीने। और ये कुछ मैंने पैंसी की सीड्स लगाए थे, कुछ दस सीड्स थे तो उसमें से पाँच तो बचे हैं और अभी इनमें बर्ड्स भी आना शुरू हो गया है। तो इनको एक बड़ा गमला दूंगी, बड़ा यानी पाँच ही इंची गमले में इन्हें लगाऊंगी। तो आज मैं इन जो थोड़े से बड़े हुए हैं सीड्स सीडलिंग, तो उनको मैं आज रिपोर्ट करने वाली हूँ।
तो इसी पर यह आज का वीडियो है। तो ये है डहेलिया तो ये है मिनी डहेलिया, ये बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता है और ये भी मैंने गोविंद भाई से ही परचेस किया है। तो सेवन वन का रेशो जैसे मैं हर बार लेती हूँ वैसे ही आपको लेना है। ये है इप्सम सॉल्ट, ये है डीएपी, ये है बोन मील, ये है थोड़ा सा नीम खली और ये है सीवीड। तो इसमें से अगर आपके पास कुछ नहीं हो तो भी चलता है और थोड़ा सा मैंने कंपोस्ट लिया है और ये मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा फंगिसाइड। तो सेम रेशो है, वही रेशो है जो मैं हर एक सॉइल के प्लांट के लिए बनाती हूँ सॉइल मिक्स। और इस तरह से आपको इसे अच्छे से देखिए पूरा मिक्स कर लेना है। और इसमें जो जमे हुए जो फर्टिलाइज़र के आपको यहाँ पे दिख रहे हैं तो उसे भी थोड़ा सा बारीक कर लें। तो इस तरह से ये सॉइल मिक्स और हर वक्त का मैं यही आपको सॉइल मिक्स का रेशो बताती हूँ। तो बहुत ही ईजी और टेंशन फ्री गार्डनिंग होती है। तो देखिए इस तरह से इन ग्लास को मैं भर लेती हूँ पहले। तो ये मेरे वही ग्लास है जो मैं कुछ दिनों से यूज़ कर रही हूँ और कुछ यानी बहुत दिन ये चल जाते हैं और सीडलिंग के लिए मुझे तो यही अच्छे लगे और बाकी भी मेरे पास बहुत सारे प्लांट हैं। तो जो भी आपको सीडलिंग लगा ली है सबसे पहले उसमें वाटरिंग करिए क्योंकि फिर इसके जो रूट है वो बहुत ही ईजीली निकल आएँगे। तो इन ग्लास में मैंने मिट्टी तो भर ली है और सिर्फ आधी मिट्टी भरी हुई है क्योंकि ऊपर से जब हम इसमें पौधा लगाएंगे तो जो मिट्टी है उसके लिए हमें जगह रखनी है। तो देखिए कोई भी नुकीली चीज़ ऐसी लीजिए जो रूट्स को डैमेज ना करे और बहुत ही ईजीली प्लांट के छोटे सीडलिंग को आप निकाल सकते हैं। और ये जो मिट्टी है वो इतनी यानी भुरभुरी मिट्टी है कि प्लांट बहुत इजीली चलता है क्योंकि सीडलिंग के लिए मैं हाफ मिट्टी और हाफ कोकोपीट लेती हूँ। तो बहुत इजीली इसमें से ये जो सीडलिंग है वो निकल आती है। तो देखिए पौधे को एक हाथ में पकड़िए और दूसरे हाथ से देखिए इसे अच्छे से रखिए और इसमें सॉइल आप डालते जाइए। और सॉइल सॉइल डालते हुए आपको पौधे को पकड़ना है। और देखिए बिल्कुल बीच में लगाया है मैंने पौधा और थोड़ा सा प्रेस करूँगी इसे हल्के से, देखिए। और जितनी सॉइल बैठती है इसमें, यानी ऊपर से जब भी आप पानी डालें तो आ, किसी भी गमले में इतनी जगह होनी चाहिए कि पानी डालते वक्त वो पूरा पानी बाहर ना आए। इस वजह से मिट्टी भी बाहर आती है और पौधे में जो पानी देते हैं वो भी वो भी पौधों तक नहीं पहुंचता है, रूट तक नहीं पहुंचता है। और धीरे से देखिए ऐसे घुमा के सभी तरफ से इसको वाटरिंग करनी है क्योंकि आप सिर्फ एक ही जगह पे पानी डालते हो तो वो अंदर नीचे तक रूट तक नहीं जाता है। तो इस वजह से आपको इसका भी ध्यान रखना होगा और पहले पानी डालते समय नीचे से पानी निकलना चाहिए, इतना आपको पानी इसमें डालना है। तो चलिए इसी तरह से सारी सीडलिंग हम लगाते हैं।
तो बस इसी तरह से मैं अपनी सीडलिंग जो है लगाती हूँ और बाकी मुझे अभी और भी सीडलिंग लगानी है। तो इन सारे इसको प्लांट को पहले वाटरिंग करूँगी और उसके बाद देखिए, जैसे मैंने कहा था कि पूरे प्लांट यानी नीचे से पानी निकलना चाहिए और हमारी सॉइल मिक्स इतनी वेल ड्रेन होती है कि जब भी आप पौधों में पानी डालेंगे तो वो नीचे से निकलते जा, निकलता जाएगा। तो बारिश में भी किसी भी प्लांटर में पानी मेरे इसमें पौधे में ठहरा हुआ नहीं था क्योंकि सारी जो सॉइल मिक्स है बिल्कुल इसी तरह की मेरी सॉइल मिक्स थी। तो इस वजह से अच्छे सभी पौधे बारिश में भी मेरे बचे रहे और कोई भी फंगस के कारण या ज़्यादा वाटरिंग के कारण मरे नहीं। तो ये जो सॉइल मिक्स है ये बहुत ही अच्छी है। तो हर एक प्लांट के लिए मैं इसी तरह से बनाती हूँ सॉइल मिक्स। अब इन प्लांट को मैं रखूँगी। देखिए यहाँ पर ये मेरा एरिया है, यहाँ पे हवा वगैरह तो बहुत अच्छे से आती है, सिर्फ यहाँ पर धूप नहीं आती है। तो ये ऊपर से देखिए ये ऐसा पैक है, सॉरी पैक नहीं खुला है, यहाँ यहाँ बैठने के लिए जगह है। तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ दिनों पहले ये रेन लिली के बल्ब लगाए थे और इसका वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया था। तो इसकी अपडेट भी कह सकते हैं कि इसमें स्प्राउटिंग शुरू हो गई है। तो अब ये इसे पाँच छः दिन हो गए हैं, तो इस सभी प्लांट को मैं यहाँ से निकालूंगी और ये जो अभी लगाए हुए प्लांट है और बाकी जो लगाऊंगी इन सबको मैं यहाँ पे रख दूंगी कुछ पाँच छः दिन के लिए। और अभी जो जो ये लगे हुए हैं इनको मैं अब ऊपर रख देती हूँ क्योंकि यहाँ पे हल्की सी धूप आती है, सिर्फ सुबह की धूप आती है। देखिए यहाँ पे ऊपर, यहाँ से नीचे जब हम देखते हैं तो यहाँ पे मैं लगाए हुए नए प्लांट रखती हूँ और यहाँ पे सुबह की धूप आती है और 12 बजे के बाद यहाँ पर धूप नहीं आती है। तो जो भी इंडोर प्लांट है मेरे सारे के सारे इसी जगह पे हैं। तो देखिए इनमें स्प्राउटिंग शुरू हो गई है और इन पे जैसे फ्लावरिंग होती है तो वो भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और इसमें बहुत सारे वीड्स देखिए ऐसे निकल आए हैं जिनकी ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा होती है। तो इस तरह से अब इन सारे प्लांट को मुझे रिपोर्ट करना है। फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती है नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.